नमस्कार, आप देख रहे हैं News18, मैं हूं आपके साथ राहुल यादव। आज हमारे साथ भोजपुरी की ब्यूटीफुल एक्ट्रेस चांदनी सिंह मौजूद हैं, जिनसे हम उनके बारे में अ, उनसे ही जानेंगे, उनके संघर्ष के से जुड़े सवाल करेंगे और उनके करियर से जुड़ी बातें उनसे ही जानेंगे। आज वो दिल्ली में मौजूद हैं, यहाँ पर अपनी अपकमिंग भोजपुरी फिल्म ससुराजी ससुर सस, ससुरारी जिंदाबाद की शूटिंग कर रही हैं। इसमें वो अरविंद अकेला कल्लू जी के साथ नज़र आने वाली हैं। ऐसे में आइए उनसे मुखातिब होते हैं। स्वागत है आपका चांदनी सिंह जी News18 पर।
नमस्ते, प्रणाम।
आप जो है कि वल्लभगढ़ में शूटिंग कर रही हैं, यहाँ पे अपकमिंग फिल्म भोजपुरी फिल्म है आपकी जो है ससुरा ससुरारी जिंदाबाद, और इसके बाद शादी के शादी के बाद का सीक्वेंस जो है कि शूट कर रही हैं। इसमें आप अरविंद अकेला कल्लू जी की वाइफ का रोल प्ले कर रही हैं, तो आप रियल में वाइफ कब बनेंगी किसी की?
<laughs> अब ये तो नहीं पता, जब बनेंगे तो आप लोग को बताएंगे। <laughs>
तो आप जो है कि कई फिल्मों में पवन सिंह, खेसारी लाल यादव, रितेश पांडे जी के साथ आपकी केमिस्ट्री बहुत अच्छी जमती है। आपने उनके साथ कई फिल्मों में भी काम किया, जैसे महावर हो गई और एमएलए दर्जी हो गई, इन सब फिल्मों में काम किया है। ऐसा क्यों है कि आपके जो है कि उनके साथ केमिस्ट्री अच्छी है या फिर कुछ और बात है कि उनके साथ ज़्यादा फिल्में कर रही हैं?
अरे नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। उनके साथ डायरेक्टर प्रोड्यूसर साइन करते हैं तो अच्छे भी हैं, वो बहुत सपोर्ट करते हैं, तो काम करना अच्छा लगता है उनके साथ।
जी जी जी
और जो भी हम लोग फिल्म करते हैं तो आ, सेट पे ऐसा नहीं लगता है कि नहीं वो इतने बड़े मतलब हीरो हैं, बहुत अच्छे से बहुत नॉर्मली वो सीन कराते हैं, नहीं आता है तो उस चीज़ को समझाते हैं, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है रितेश जी में।
जी जी जी।
हम्म।
आपकी फिल्म का नाम है ससुरारी जिंदाबाद। ये ससुरारी जिंदाबाद क्यों नाम रखा गया, क्या कॉन्सेप्ट है इसके पीछे का?
आ, ये तो हम नहीं बता सकते हैं पूरा क्योंकि हमारे डायरेक्टर सर <laughs> परमिशन नहीं दिए हैं। आ, लेकिन आ, घर वाली बाहर वाली ऐसा कुछ है इस फिल्म में, तो आप लोग इसके लिए आप लोग को थिएटर में जाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा।
अब अब हम अगर आपके करियर से जुड़ा सवाल करें तो आपने जो है कि टेन प्लस टू तक की एजुकेशन की है और आप जौनपुर से बिलोंग करती हैं उत्तर प्रदेश के, तो आपको क्यों लगा कि आपको एक्टिंग में आना चाहिए, कोई और काम या फिर आगे पढ़ाई को कंटिन्यू क्यों नहीं किया?
ना, नहीं, एक्टिंग में आना चाहिए ये तो मैं सोची नहीं थी, इत्तेफाक कह सकते हैं।
जी
आ, मैं पटना गई थी ऐसे किसी काम से, तो वहाँ पे एक चैनल के माध्यम से दो चार सॉन्ग कल्लू जी के साथ हमने किया और वो सब, और खेसारी जी के भी साथ किया, तो सॉन्ग अच्छे लगे लोगों को, पब्लिक अपना इतना प्यार आशीर्वाद दिया, जिसकी वजह से मुझे भी शौक़ हो गया कि नहीं करना चाहिए।
जी जी जी
लोगों का प्यार, जब हम एल्बम कर रहे हैं तो लोग हमें इतना प्यार दे रहे हैं, तो मुझे लगा शायद फिल्म भी करके ट्राई करें <laughs> और भगवान के दया से फिल्म अच्छे मिलने लगे हमें।
जी जी जी।
तो
पहली फिल्म या पहला म्यूज़िक वीडियो आपने कब किया था?
सत्रह में की थी मेरे ख्याल से, सत्रह या अट्ठारह, हाँ सत्रह में किया था।
सत्रह में पहला था। उस नाम क्या है उसका? फिल्म था या म्यूज़िक वीडियो?
नहीं नहीं, म्यूजिक वीडियो था, खेसारी जी के साथ था।
अच्छा।
हाँ, पलंग करे चोए चोए।
जी। तो जो है कि आपने एजुकेशन को आगे कंटिन्यू क्यों नहीं किया?
मेरा मन नहीं था।
हम्म।
<laughs> मतलब नहीं मन था, नहीं किए।
<laughs>
<laughs>
जो है जौनपुर से मुंबई तक का जाना और मिडिल क्लास फैमिली से जहाँ तक लगता है आप बिलोंग करती रही थी, तो मुंबई जौनपुर से मुंबई तक का जाने का सफ़र आपका कैसा रहा?
जी जी।
किस तरीके का संघर्ष आपने अभी तक किया?
नहीं, ऐसा कुछ संघर्ष बहुत कठिन ऐसा कुछ नहीं रहा। भैया लोग हमारे, मम्मी, भैया, भाभी, बहुत सपोर्ट रहा, फैमिली सपोर्ट बहुत रहा मुझे। और भैया और भाई लोग रहते हैं मुंबई में, तो आना जाना रहता है।
तो इस दौरान आपने जो है कि कास्टिंग काउच के जैसी समस्या का सामना किया, क्योंकि बड़ी प्रॉब्लम रही है कास्टिंग काउच की वजह से कई एक्ट्रेसेस को ही फेस करना पड़ा, क्या आपने कभी फेस किया है?
नहीं नहीं, हम मुझे बहुत ज़्यादा लोगों से बात करना, और मेरे पास तो फालतू कॉल भी नहीं आते हैं। <laughs> बिल्कुल कंफर्म रहता है कि हाँ, मैं तो मीटिंग में भी बहुत कम जाती हूँ, ना के बराबर जाती हूँ।
जी। जी।
मुझे ऐसा लगता है कि लोग देख रहे हैं।
जी।
आजकल यूट्यूब ऐसी चीज़ है कि लोग देख रहे हैं, जो घड़ी-घड़ी मीटिंग के लिए बुलाते हैं तो उनको काम नहीं करना होता है, बकवास करना होता है।
जी। जी।
तो इतने से ही समझ जाना चाहिए कि जो काम देने वाले हैं वो फ़ोन पे ही क्लियर कर लेंगे।
जी। जी।
जी, तो इसलिए मेरे साथ तो ऐसा कभी कुछ हुआ नहीं।
जी। भोजपुरी में एक सबसे बड़ा जो मुद्दा रहा है वो भोजपुरी में अश्लीलता का मुद्दा हमेशा रहा है। तो जब आपने भोजपुरी में आने का फैसला किया, जब आपने भोजपुरी में काम किया, तो परिवार वालों का कैसा रिएक्शन रहा था? क्या उन्होंने परमिशन दे दी थी आसानी से या फिर उसमें उसमें भी जद्दोजहद करनी पड़ी?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। हाँ, फैमिली में मतलब शुरू से बचपन से ही हम खुद भी जीन्स भी नहीं पहने थे। इंडस्ट्रीज़ में आई तो मैं जीन्स पहनना जानी।
हम्म।
शुरू से सलवार सूट साड़ी, मतलब जो गांव में लड़कियां कैसे रहते हैं बस वैसे ही हम लोग रहते थे।
जी जी।
तो जीन्स वगैरह पहनी हूँ, लेकिन फ़िल्मों में भी बहुत कम पहनती हूँ।
जी जी।
और अभी स्टार्टिंग जब आई थी, फ़िल्म कर रही थी, तो एक दो फ़िल्में पहनी भी, जिसकी वजह से मम्मी मेरी बहुत डांटी।
<laughs> जी।
<laughs> भैया लोग का तो सपोर्ट रहा मम्मी को समझाने में कि हाँ ठीक है, थोड़ा बहुत चलता है, लेकिन मम्मी का तो बिल्कुल है नहीं चलता है, नहीं पहनना है।
जी। जी। जी।
तो ऐसा कुछ। और अश्लील मुझे लगता है भोजपुरी में तो मुझे नहीं दिखता है, सबका नज़रिया अलग अलग है।
जी। जी।
हिंदी में ज़्यादा मुझे लगता है।
जी।
यहाँ शब्दों के माध्यम से डबल मीनिंग में गाने जो आजकल चल रहे हैं उसकी वजह से लोग बोलते होंगे, नहीं तो यहाँ पे तो साड़ी सूट वेस्टर्न भी पहनते हैं तो इस टाइप का नहीं पहनते हैं।
जी।
जो भी हमारी हीरोइन है कोई ऐसा तो ड्रेस नहीं पहनती है।
क्या आपको लगता है कि जो है कि द्विभाषी शब्दों का इस्तेमाल फ़िल्मों या म्यूज़िक वीडियोज़ वगैरह में करने चाहिए?
अ, नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या करें, मजबूर हैं लोग, वही सब चल ही रहा है। <laughs> तो हमारे सिंगर भी जो भी गा रहे हैं उनकी भी गलती नहीं है। अभी हम लोगों ने बहुत सारी सॉन्ग किए हैं, जैसे आपने आपने खुद भी देखा महावर फ़िल्म, आप आपसे ही मुझे पता चला कि आप भी उस फ़िल्म को जानते हैं। तो महावर फ़िल्म में बहुत अच्छे अच्छे सॉन्ग हैं, एमएलए दर्जी में अच्छे अच्छे सॉन्ग हैं, तो उस चीज़ को भी आप लोग बढ़ावा देंगे, पब्लिक देखेगी तो हम लोगों को भी लगेगा कि हम लोग को ऐसा बनाना चाहिए। जब आप लोग ही गंदा चीज़ ढूंढेंगे तो हम लोग देंगे ही फिर, जो भी कोई भी हो, सबको अपना दुकान चलाना है ना।
जी।
जी।
अ, जैसा कि अभी आपने बताया कि बोल्ड अ, जो है जीन्स आपने पहली बार पहनी थी तो मम्मी को बड़ी आपत्ति हुई थी, तो अगर जो बोल्ड सीन वगैरह भी कुछ-कुछ फ़िल्मों में होते हैं, कुछ गानों में भी होते हैं, तो उसको कैसे मैनेज कर पाती होंगी फिर आप?
नहीं, मैं ज़्यादा ऐसा कुछ करती ही नहीं हूँ, बहुत कम करती हूँ, मतलब कम क्या ना के बराबर करती हूँ, जो बहुत
जी। वही कम को कैसे मैनेज करती हैं?
अ, लेकिन अब हाँ उठता है, लेकिन अभी मुझे नहीं लगता कि अभी कोई फ़िल्म ऐसा है जिसमें ये सब चीज़ें हो रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
<laughs> तो परिवार में फिर ऑब्जेक्शन तो उठता ही होगा।
अभी जो भी फ़िल्म बन रही है पारिवारिक, जैसे ये ससुरारी जिंदाबाद है, बहुत प्यारी और बहुत ही फ़ैमिलियर फ़िल्म है, इसमें हंसी भी आएगी, इमोशन भी है, सब चीज़ें हैं।
जी।
तो अभी कोई भी फ़िल्म ऐसी नहीं बन रही है जिसमें बहुत ज़्यादा गंदगी, पहले क्या हुआ मुझे नहीं पता, अभी हम आए हैं तो मुझे भी ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है।
आप जो है कि वेब सीरीज़ का प्रचलन इस समय तेज़ी से है, भोजपुरी में भी शुरू हो गया है, तो आप जो है कि वेब सीरीज़ का हिस्सा बनना चाहेंगी?
हाँ, अच्छा वेब सीरीज़ होगा तो ज़रूर बनना चाहेंगे, लेकिन वेब सीरीज़ के लिए मुझे ऑफ़र तो आते रहते हैं, बट अभी माइंड सेट नहीं है वेब सीरीज़ के लिए। कुछ अच्छा होगा, पारिवारिक होगा तो ज़रूर करेंगे।
पारिवारिक वेब सीरीज़ आप करना चाहती हैं। आपने जो है कि क- म्यूज़िक वीडियो फ़िल्मों में कई काम किया, आपकी इस दौरान जो पहली इनकम रही होगी वो क्या रही थी?
हम्म।
पहली इनकम आपने कैसे फ़िल्मों से, म्यूज़िक वीडियो से की थी या फिर किसी और अ, तरीके से स्टूडेंट लाइफ में भी होता है, कई लोग पार्ट टाइम उसमें काम करते हैं या फिर कैसे अ, जो है कि करते हैं, लेकिन आपका जो उस दौरान रहा होगा पहली इनकम वो क्या रही थी?
नहीं, ऐसे भी मैं जॉब तो करती ही थी पहले, अ, मतलब सोनभद्र में मेरे पापा सर्विस करते थे, रेणुकूट सोनभद्र में, तो वहाँ पे जॉब वगैरह तो रहा है मेरा, कुछ ना कुछ काम करती रहती थी।
जी।
तो ये तो <laughs> ऐसे ही मम्मी लोग हैं तो पार्लर था मामी जी का, तो वहाँ पे भी पार्लर में भी काम करती थी।
क्या करते थे आप? अच्छा।
तो ना, पार्लर जैसे घर जो एक लड़की को आना चाहिए, वो मेरी मम्मी का कहना होता था कि आ, मेरी लड़की को सब आना चाहिए, तो मुझे सिलाई छोड़ के मेहंदी लगाना, पार्लर का काम जो भी है सब आता है, खाना बनाना, सिलाई छोड़ के।
अच्छा, यानी आप ब्यूटी एक्सपर्ट भी हैं। जी। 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 जी।
सिलाई आती है बट उतनी अच्छी नहीं आती है।
तो पहली सैलरी आप अ, कितनी रही होगी आपकी, जो पहली इनकम आपने कमाई होगी? क्योंकि बड़ा खास होता है सबके जीवन में पहली इनकम उसकी।
अ, मेरी पहली इनकम मुझे जो ज़्यादा अच्छा लगा था वो मेरी एक फ़िल्म थी बद्रीनाथ, वो फ़िल्म से जब मुझे मिला था तो वो एक अच्छा अमाउंट मिला था, तो मुझे ज़्यादा खुशी हुई थी।
जी। जी। <laughs> हम्म, अच्छा।
<laughs> बद्रीनाथ फ़िल्म से मुझे मतलब ऐसा लगा कि अच्छा मैं इतना कमा सकती हूँ क्या?
<laughs>
ऐसा मतलब फ़ील हुआ।
भोजपुरी में ऐसा है कि आजकल एक्ट्रेसेस का ये अक्सर सवाल रहा है कि एक्टर की जो है पर फ़िल्म का जो पैसा है उनको फ़िल्मों में ज़्यादा पैसा दिया जाता है और उनको एक्ट्रेसेस को कम दिया जाता है उनसे, तो इस पे आप क्या कहेंगे, इसको किस तरीके से लेती हैं आप? क्या आपको भी लगता है क्या कि कम मिलता है?
नहीं नहीं आ, कम मिलता है ये नहीं कह सकते। हाँ थोड़ा कम मिलता है मेहनत के हिसाब से थोड़ा बहुत, लेकिन हीरो लोग ज़्यादा काम करते हैं हम लोग से।
जी। जी।
हम लोग तो करते ही हैं, जो लड़कियां हैं सभी हीरोइन काम करती हैं, लेकिन हीरो के सर पे पूरी फ़िल्म रहती है। हम लोग को हम लोग आए हीरो के साथ दो चार लाइन बोलें या फिर माँ के साथ सीन है बोलें, फिर चले गए। हीरो क्या है फ़िल्म में शुरू से लेके अंत तक वो दिख रहे हैं, तो जितने टाइम अगर आठ घंटा शूट करना है तो वो कंटिन्यू उनको करना है। उनके साथ फ़ाइट है, मतलब गाने हैं, उन्हें गाना भी गाना है, उन्हें ये भी देखना है कि गाना हिट है कि नहीं है, हो रहा है कि नहीं। तो मेहनत हमसे ज़्यादा तो उनकी है ही।
तो मतलब आप ये कहना चाहेंगे कि एक्ट्रेसेस कम मेहनत करती हैं फ़िल्मों में, हिट हिट सुपर हिट फ़िल्में जो होती हैं वो एक्टर की वजह से ही हो पाती हैं।
नहीं मेहनत नहीं, एक्टर नहीं, राइटर मेन होता है और डायरेक्टर मेन होता है।
जी।
हीरो अपने मेहनत, हाँ हीरो मेहनत करते हैं, लेकिन जो सबसे अ, सभी हीरो हीरोइन को ये चीज़ समझना चाहिए कि हमारी इंडस्ट्रीज़ में डायरेक्टर लोगों की या प्रोड्यूसर लोग की नहीं चलती है। ये बहुत द, मतलब दुख की बात है इस चीज़ को कह सकते हैं।
किसकी चलती है?
अ, मतलब हीरो की ज़्यादा चलती है, ये तो है थोड़ा ज़्यादा नहीं, लेकिन अभी मतलब पहले से अभी तो सुधार आ गई है इस चीज़ों में कि अभी प्रोड्यूसर डायरेक्टर बोलते हैं कि नहीं, हमें जो पसंद है हमारे कैरेक्टर में जो जा रही हैं हम उन्हीं को ही लेंगे। तो इस सब चीज़ों में हीरो लोग को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए और हीरोइन को भी इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा। ये सिर्फ राइट बनता है डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और राइटर को।
नहीं, अ, फ़िल्मों में एक्स आपने कहा कि एक्टर वगैरह जो है एक्शन करते हैं, पूरी फ़िल्मों में रहते हैं, एंड तक रहते हैं, उनको पूरा द- अ, उनके ऊपर पूरी ज़िम्मेदारी रहती है। तो आजकल तो देख रहे हैं कि फ़िल्मों में जो है एक्ट्रेस भी फाइटिंग सीन कर रही हैं और एंड तक वो भी टिके रहने की पूरी पूरी कोशिश उनकी भी की जाती है।
नहीं नहीं, वो तो वैसी फ़िल्म तो मैं खुद भी कर रही हूँ, बहुत सारी फ़िल्में मैं कर रही हूँ जिसमें हीरो का बहुत ज़्यादा काम नहीं है, लड़की का ही काम है, तो उसमें बजट मिलता है, उसमें बजट मिलता है, प्रोड्यूसर को इसमें दोष नहीं दे सकते, उन सब चीज़ों में मिलता है।
जी। जी। जी।
लेकिन जिस फ़िल्म में हीरो हैं, काम कर रहे हैं, तो अभी आप भी कोई भी फ़िल्म देखने जाते हैं तो आपका क्या रहता है, आप पहले यही पूछते हैं ना, अरे किस हीरो की फ़िल्म लगी है। आपने कभी ये नहीं सोचा होगा कि या पूछा नहीं होगा अरे किस हीरोइन की फ़िल्म लगी है, आपने पूछा है कभी?
मैंने पूछा है।
कि हीरोइन नहीं पूछा होगा, पहले हीरो पूछा होगा।
नहीं, हीरोइन भी पूछा है मैंने। <laughs> मैं कुछ फ़िल्में सेलेक्ट करता हूँ हीरोइन के उस पे।
अच्छा, तो फिर सौ हाँ, तो 100 में से 1-2 आप जैसे होंगे फिर तो ये हम लोग के लिए अच्छी बात है, लेकिन जो सच्चाई है वो यही है कि मैं खुद भी पहले पूछती हूँ किस हीरो की फ़िल्म लगी है?
हम्म। हम्म। हम्म,
हाँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि हीरो के सर पे भार तो रहता है, क्योंकि फ़िल्म हिट होती है तो भी बोलते हैं अरे किसकी फ़िल्म थी, खेसारी, पवन, कल्लू, इन लोगों की थी।
जी।
मतलब ऐसा लोग बोलते हैं कि अरे हाँ पवन जी की फ़िल्म थी, खेसारी जी की फ़िल्म थी या कल्लू जी की फ़िल्म थी, रितेश जी की फ़िल्म थी।
जी। जी।
ये कोई नहीं बोलता कि उस फिल्म में हीरोइन कौन थी, जो भी एक्ट्रेस हैं वो लोग थी, ऐसा नहीं पूछते।
हम्म, जी।
तो हीरो के ऊपर थोड़ा भार तो रहता ही है। वो फ्लॉप होता है तो भी उनको झेलना पड़ता है, हिट होता है तो उनको खुशी मिलती है।
आप भी जो है और एक्ट्रेसेस की तरह फ- फिल्म में एक्शन सीक्वेंस करना चाहती हैं?
ऑफ़र तो बहुत आते हैं मुझे, बट अभी मेरा मूड नहीं करता है। मुझे
ऐसा क्यों है आपका मूड नहीं करता, भरोसा नहीं है या फिर?
आ, मतलब हमें ऐसा लगता है इंसान को बनावटी ज़िंदगी नहीं जीना चाहिए, चाहे वो रियल हो चाहे वो रील हो।
जी।
हम जैसे हैं हमें वैसे ही अ, काम मिले तो वो ज़्यादा अच्छा है। जैसे कि हम फैमिली में बचपन से घर में परिवार में रहे हैं तो घर पारिवारिक फ़िल्म हमें मिलता है तो मैं बहुत कंफर्टेबल काम करती हूँ, मुझे टेंशन नहीं होता है। और कुछ ऐसा सीन मिल जाता है कि आ, प्यार वाला भी मिलता है ना कि लव है तो हीरो को ऐसे ऐसे बोलना है, तो बड़ा नर्वस होती हूँ फिर। खैर इस सब चीज़ों में कल्लू जी बहुत सपोर्ट करते हैं मुझे, आ, मतलब बहुत ज़्यादा कल्लू जी का सपोर्ट रहता है।
जी।
उनके साथ काम करके मुझे प्रॉब्लम नहीं होती है कि कैसे बोलना है क्या नहीं, क्योंकि वो बहुत नॉर्मल कर देते हैं सीन को कि हाँ कैसे हम लोग कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो मुझे पारिवारिक फ़िल्म मिलता है तो मुझे बहुत अच्छा रहता है। ऐसा लड़ाई झगड़ा करना आ, ये वो तो मैं रियल में भी नहीं करती हूँ, तो रील में कैसे कर पाऊँगी।
जी।
जी।
अ, जो है कि आपने खेसारी लाल, पवन सिंह और रितेश पांडे जैसे एक्टर्स के साथ काम किया और कल्लू जी के साथ अभी आप काम कर रही हैं, तो सबसे बेहतर और सबसे ज़्यादा कंफर्ट जोन में जो आप रहती हैं वो किस एक्टर के साथ रहती हैं?
आ, सबसे ज़्यादा उम, ऐसे किसी एक का तो नाम नहीं ले सकते, सभी लोग सपोर्ट करते हैं।
जी।
पीठ पीछे क्या करते वो नहीं पता मुझे। <laughs> लेकिन सबसे ज़्यादा अ, रितेश जी और कल्लू जी के साथ रहती हूँ।
जी। अ, जो है कि आपने फ- कई एक्टर के साथ काम किया है, रोमांटिक सीन भी रहे हैं और जो है केमिस्ट्री भी अच्छी देखने के लिए मिली है, तो इस दौरान कभी हुआ है कि रील वाला प्यार रियल में बदला हो?
नहीं नहीं, मुझ नहीं नहीं, मुझे प्यार व्यार नहीं समझ में आते, मतलब <laughs> नहीं ये सब तो मुझे ऐसा लगता है कि आज के ज़माने में मुझे लगता है प्यार बहुत कम है।
किसी पे दिल आया हो? क्या समझ में आता है? जी।
आ, लोगों को आ, शायद लोग देखेंगे इंटरव्यू तो मुझे चिल मतलब कमेंट भी कर सकते हैं, फालतूगिरी वाले करते हैं ना कुछ लोग।
हम्म, हम्म, हम्म,
ज़रूरत के हिसाब से लोग इंडस्ट्रीज़ में प्यार करने लगे हैं, <laughs> जिसकी जितनी ज़रूरत है उतना प्यार है, तो रियल प्यार तो कुछ नहीं है।
अच्छा। जी। आप लव मैरिज में अरे अ, जो विश्वास रखते हैं या फिर अरेंज मैरिज?
हम्म, देखिए ये तो भगवान के ऊपर है कि जो किस्मत में हमारे लिखा होगा वही होगा।
जी।
बहुत सारे लव करने के बाद भी टूट जाता है, बहुत सारे अरेंज भी टूट जाते हैं।
जी। नहीं तो आपका विश्वास किसमें ज़्यादा?
तो
अगर आपके सामने ऑप्शन रखा जाए कि घर वाले ऑप्शन रख दे कि भाई आप अरेंज कर लो चाहे लव कर लो, अगर ऑप्शन देंगे तो आप ज़्यादा प्रेफरेंस किसको देंगे?
अगर मुझे कोई पसंद होगा तब तो मैं कहूँगी हाँ ठीक है मम्मी आप एक बार देख लो, और अगर नहीं पसंद होगा तो फिर <laughs> जो इन लोग को समझ में आए फैमिली को वही अच्छा है, क्योंकि फैमिली का खुश होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम अपने से कहीं भी कर लेंगे तो अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो हम अकेले फेस करेंगे, और ऐसे फैमिली रहेगी तो सभी परिवार वाले मिलके उसको करेंगे।
जी। भोजपुरी में आप जो है 2017 से लगभग काम कर रही हैं और पहले भी ऑब्जर्व करती रही होंगी, तो इस दौरान आपने क्या देखा कि भोजपुरी में क्या बदलना चाहिए, क्या परिवर्तन आना चाहिए?
ये कि हीरो लोग को हीरोइन के लिए इंटरफेयर नहीं करना चाहिए <laughs> कि इसको लो उसको लो, ये करो वो करो, ये चीज़ तो चेंज करना चाहिए।
जी।
ये केवल डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और राइटर का हक है और उन्हीं को ही होना चाहिए।
जी।
सबको मतलब नहीं, हीरो हो चाहे हीरोइन को भी नहीं बोलना चाहिए कि आप इनको ले लो उनको ले लो।
आपको नहीं लगता कि बॉलीवुड की और साउथ की तरह ही भोजपुरी फिल्मों को भी मल्टीप्लेक्स में रिलीज़ करना चाहिए, दिल्ली में रिलीज़ करना चाहिए, यूपी बिहार नेपाल के अलावा दिल्ली में और अन्य शहरों में भी रिलीज़ किया जाना चाहिए?
हाँ, करना तो चाहिए, लेकिन
तो वो कब जगह मिलेगी?
उम्मीद तो कम है जो सच्चाई है, <laughs> बाकी लगे हुए हैं सब लोग <laughs> लेकिन मुझे नहीं लगता है कि अभी ये सब पॉसिबल है।
जी।
हाँ, क्योंकि उसके लिए इतना आ, हम लोग लाइव आते हैं, इतना ज़्यादा ईज़िली किसी की भी शादी में जाके इन्वॉल्व हो जाना, किसी छोटे-छोटे बर्थडे में, मतलब कुछ भी कहीं भी चले जाना, तो फिर पब्लिक भी हर रोज़ एक ही इंसान को कितना देखेगा।
जी।
अभी हम लोग एक ही जगह शूट करेंगे और एक महीना करेंगे तो स्टार्टिंग जिस दिन हम लोग करेंगे दस लोग आएंगे, बीस लोग आएंगे, दूसरे दिन भी आएंगे, फिर एक मही दस दिन के बाद वो कम होते रहेंगे।
जी।
तो जितना कम दिखें तो अच्छा है।
एक और सवाल ये रहा है कि भोजपुरी में अक्सर देखा है एक्ट्रेसेस ने ये भी सवाल उठाया कई बार कि आ, हर एक्टर का की अपनी एक्ट्रेस है, तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
हम्म।
तो उससे तो ये होता है ना कि नए नए जो न्यू कमर्स आ रहे हैं उनको तो मौका ही नहीं मिलेगा, नई एक्ट्रेसेस को मौका ही नहीं मिलेगा, तो क्या आपको लगता है कि सच में ऐसा है?
हाँ, ये तो गलत है। तो वही मैं बोल रही हूँ ना, इन सब चीज़ों के लिए डायरेक्टर और प्रोड्यूसर को ही एक्शन लेना चाहिए कि ये सब चीज़ें ना हो कि अभी आज हमारा किसी हीरोइन से पट रहा है या किसी हीरो से पट रहा है तो हम उसके साथ कंटिन्यू दस करते हैं और फिर ये भी फैला देते हैं कि नहीं हम इसके साथ अब काम नहीं करेंगे, लेकिन कट टू किसी रीज़न से पहली वाली सेट हो गई या सही हो गया तो फिर उसके साथ कंटिन्यू उसकी तारीफ़ करना, तो ये सब गलत है।
जी। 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 जी।
या तो किसी की बुराई नहीं करो और मतलब बोलते हैं ना थूक दो तो चाटो मत, या तो थूको मत या तो चाटो मत।
जी। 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 आज जो है सोशल मीडिया पे एक ट्रेंड चल रहा है फिल्मों को बॉयकॉट कर देने का, तो इससे जो है फिल्मों के रिवेन्यू पे, बॉक्स ऑफिस पे बड़ा प्रभाव पड़ रहा है।
हम्म, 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 क्या सॉरी?
जो फिल्में हैं आजकल बॉलीवुड की रिलीज़ हो रही हैं, आजकल बॉलीवुड का भी थोड़ा दबदबा कम बॉक्स ऑफिस वगैरह पे, इसका एक वजह मानी जा रही है कि सोशल मीडिया पर लोग बॉयकॉट कर दे रहे हैं फिल्मों को, इससे काफ़ी प्रभाव पड़ रहा है। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, क्या बॉयकॉट को रोका कैसे जाए या फिर उसको कंट्रोल में कैसे किया जाए कि फ़िल्में फिर से रास्ते पर आ सके और अच्छा बॉक्स ऑफिस कर सके?
इन सब चीज़ों को सोचने के लिए हमारे इंडस्ट्री में बहुत दिग्गज दिग्गज लोग हैं <laughs> तो वही लोग सोचे सुन, हम क्या कर सकते हैं उसके लिए।
जी। जी, मैं अपने आखिरी सवाल के साथ आपका जो है इंटरव्यू समाप्त करूँगा। जो है कि साउथ फ़िल्में आजकल बड़ा ऊपर जा रही हैं, तो भोजपुरी और वो भी साउथ है, रीजनल है, तो फ़िल्में अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं। अपनी भोजपुरी की फ़िल्में कब उस स्तर पर पहुंचेंगी?
इन सब चीज़ों के लिए सभी टीम को मिलके मेहनत करना पड़ेगा, तभी ये सब पॉसिबल है। एक दूसरे को मतलब सपोर्ट करना पड़ेगा।
जी।
हम्म।
और अंत में आप अपने दर्शकों, अपने फ़ैन से और हमारे दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं ये कहना चाहूँगी, मेरी बहुत ही प्यारी फ़िल्म कटान हिंदी मूवी है और अक्टूबर में डेट फाइनल नहीं है, लेकिन अक्टूबर में आ जाएगा, रिलीज़ हो जाएगा। तो सो प्लीज़ आप लोग उस फ़िल्म को अपना ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद दीजिए, क्योंकि वो बहुत ही प्यारी फ़िल्म है। और मेरी ऐसी फ़िल्म है कि अभी तक मैं ऐसी फ़िल्म की हूँ, दूसरों का तो मुझे नहीं पता, जिसमें मैं मेकअप हेयर की ही नहीं हूँ। मतलब मैं एक हफ़्ते तक आ, मुझे हेयर वॉश ही नहीं करना था।
जी।
<laughs> हाँ, मतलब मना था कि नहीं हेयर गंदा ही दिखाना था उनको, तो एक हफ़्ते तक हेयर वॉश नहीं, कोई मेकअप नहीं, आ, मतलब उस फ़िल्म में ना मेकअप ना हेयर कुछ भी नहीं था।
जी।
तो प्लीज़, और उस फ़िल्म के लिए मैं बहुत मेहनत की हूँ, तो प्लीज़ आप लोग उस फ़िल्म को एक बार ज़रूर देखिएगा, फिर बताइएगा वो फ़िल्म आप लोग को कैसी लगी।
धन्यवाद चांदनी जी, आपने News18 Hindi को अपना शूटिंग से वक्त निकाल करके कीमती वक्त दिया आपने हमारे चैनल को, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो इसी तरह आपने अभी जाना chandani singh जी से उनके बारे में और उनकी फ़िल्मों के बारे में भी आपने सुना। ऐसे ही आप भोजपुरी स्टार्स के बारे में जानने के लिए हमसे कनेक्ट रहिए। हमारे Facebook पेज, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, यूट्यूब पेज को लाइक करें, हमें फॉलो करें। बहुत बहुत धन्यवाद।